Hello friends, welcome to my channel Literary Love. Video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें।
फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Ted Hughes की पोएम Hawk Roosting के बारे में। इसे उनकी कलेक्शन लुपरकल में 1960 में पब्लिश किया गया था। ये पोएम 24 लाइंस की है जो 6 क्वाट्रेन्स यानी कि 4 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। फ्रेंड्स, हॉक एक पक्षी होता है जिसे हिंदी में हम बाज कहते हैं। तो इस पोएम का टाइटल है Hawk Roosting, यानी एक बाज की आवाज़ या एक बाज की कहानी। इस पोएम में एक हॉक को ह्यूमन इमोशंस के साथ दिखाया गया है। हॉक के पास स्पीच की यानी बोली की और थॉट की यानी सोच की पावर है और वो बहुत ही प्राउड है। उसका मानना है कि ये पूरी दुनिया उसकी गुलाम है, वो इस पर रूल करता है और यहाँ शिकार करना उसका हक है। वो बहुत एरोगेंट है और ख़ुद को सब कुछ से ऊपर मानता है। जंगल के ऊंचे पेड़ उसका थ्रोन है जहाँ से वो रूल करता है। सूरज, हवा, पेड़ सब उसके गुलाम है और यहाँ तक कि ये पृथ्वी भी उससे पूछ कर घूमती है। जो भी उसके मन में होता है वो वैसा ही करता है। फ्रेंड्स, Ted Hughes एक इंग्लिश पोएट, ट्रांसलेटर और चिल्ड्रंस राइटर थे, यानी वो बच्चों की कहानियाँ लिखा करते थे। उनका जन्म हुआ था 17 अगस्त 1930 में और उनकी डेथ हुई थी 28 अक्टूबर 1998 में। उन्होंने famous American poet Sylvia Plath से शादी की थी। साथ ही उन्हें 1984 में पोएट लॉरीट भी अपॉइंट किया गया था। उनकी फेमस वर्क्स में Lupercal, Cave Birds, Flowers and Insects, The Hawk in the Rain शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। I sit in the top of the wood, my eyes closed, यानी मैं जंगल के ऊपर बैठता हूँ, सबसे ऊंचे पेड़ पर बैठता हूँ और मेरी आंखें बंद हैं। मैं वहाँ आंखें बंद करके बैठता हूँ। In action no falsifying dream, मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ, बस बैठा हुआ हूँ और ना ही मैं कोई झूठे सपने देख रहा हूँ। मेरी आंखें बंद हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं झूठे सपने देख रहा हूँ। Between my hooked head and hooked feet, और ये झूठे सपने कहाँ हैं? तो मेरे गोल घूमे हुए या मुड़े हुए चोंच और साथ ही मेरे मुड़े हुए पंजों के बीच मैं कोई झूठे सपने नहीं देख रहा।
Or in sleep rehearse perfect kills and eat, यानी कि मैं अपने सपनों में यही देखता हूँ कि किस तरह मैं अपने शिकार को मारूंगा बिना किसी गलती के, परफेक्टली, और फिर उसे खा जाऊंगा। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये जो हॉक है ये कितना एरोगेंट है। ये मानता है खुद को कि वो परफेक्ट है, जब वो शिकार करेगा तो उससे कोई गलती नहीं होगी, और साथ ही वो ये भी बोलता है कि जो वो सोच रहा है वो कोई झूठी बात नहीं है, वो परफेक्टली ये काम कर ही लेगा, उसे अपने ऊपर इतना विश्वास है। The convenience of the high trees, यानी ये ऊंचे पेड़ बिल्कुल मेरी ज़रूरत के अनुसार हैं, ये बिल्कुल मेरे लिए ही ऐसे बने हैं। The air's buoyancy and the sun's ray, और ये हवा जिसमें मैं फ्लोट करता हूँ, उड़ता हूँ, और ये सूरज की किरणें are of advantage to me, ये सब बिल्कुल मेरी ज़रूरत के अनुसार हैं और ये सब मेरे लिए अच्छे हैं, यानी ये मेरी मदद करने के लिए ही इस दुनिया में हैं, इनका और कोई यूज़ नहीं है। And the earth's face upward for my inspection, और तो और ये धरती भी ऊपर आसमान की ओर इसीलिए मुड़ी हुई है ताकि मैं इसे ठीक से देख सकूं और परख सकूं और इस पे छुपे मेरे शिकार को ढूंढ सकूं। यानी कि अब आप समझ ही रहे हैं फ्रेंड्स कि किस तरह इसके हिसाब से ये धरती, हवा, पेड़, यहाँ तक कि सूरज सब इसके लिए वर्क करते हैं। इतना एरोगेंट है ये hawk. My feet are locked upon the rough bark, यानी मेरे फीट, मेरे पंजे इस पेड़ की डाली को कस कर पकड़े हुए हैं। और ये डाली कैसी है तो रफ है, ये बिल्कुल स्मूथ नहीं है। It took the whole of creation, और कई साल, यहाँ तक कि पूरी क्रिएशन, पूरी इटर्निटी लगी है मुझे बनाने में। To produce my foot, my each feather, मेरे पंजों को, मेरे पैरों को बनाने में और साथ ही मेरे हर एक पंख को बनाने में, यानी मेरे हर एक हिस्से को बनाने में बहुत ही ज़्यादा समय लगा है। Now I hold creation in my foot, और अब मैं इसी क्रिएशन को अपने पैरों में पकड़ता हूँ, यानी गॉड ने जो दूसरी चीज़ों को बनाया है मैं उन्हें अपने पैरों से पकड़ लेता हूँ जब मैं उनका शिकार करता हूँ। यहाँ तक कि गॉड के बनाए हुए पेड़ों को भी जब मैं उस पर चढ़ता हूँ, उन पर बैठता हूँ, तो उनकी डालियों को मैं अपने पैरों से, अपने पंजों से पकड़ लेता हूँ। यानी मुझे बनाने में बहुत ही ज़्यादा समय लगा है और अब मैं यहाँ इस धरती पर आया हूँ तो मुझे यहाँ पर रूल करना है, सबको अपने पैरों के नीचे रखना है।
Or fly up and revolve it all slowly, या मैं हवा में बहुत ही ऊंचा उड़ता हूँ और दुनिया के चारों ओर गोल गोल घूमता हूँ, इस दुनिया को परखता हूँ। I kill where I please because it is all mine, यानी मुझे जब और जहाँ मन करता है मैं शिकार करता हूँ, हत्या करता हूँ, क्योंकि ये पूरी दुनिया मेरी है, इस पर मेरा हक है, मैं इसके साथ कुछ भी कर सकता हूँ। There is no sophistry in my body, मेरे शरीर में कोई लॉजिकल थॉट्स नहीं है, मैं दूसरों के फीलिंग्स की परवाह नहीं करता, मुझे उनके थॉट्स से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मेरे मन में जो आता है मैं वो करता हूँ। My manners are tearing off heads, और मेरे मैनर्स, मेरी आदतों में अपने शिकार का सिर उसके शरीर से अलग करना है, यानी मैं जब हंट करता हूँ तो बहुत ही बारबरिक हो जाता हूँ, बर्बरता दिखाता हूँ और अपने शिकार का सिर उसके शरीर से अलग कर देता हूँ। द अलॉटमेंट ऑफ डेथ, यानी मौत को निश्चित करना, उसे अलॉट करना। For the one path of my flight is direct, क्योंकि जब मैं किसी रास्ते पर उड़ता हूँ अपने शिकार की तलाश में, तो through the bones of the living, तो मेरी वो उड़ान किसी की मौत से जुड़ी होती है, यानी मैं कभी अपने शिकार में फेल नहीं होता हूँ, मेरा शिकार मुझसे बच नहीं पाता। मैं जब भी शिकार के लिए निकलता हूँ किसी ना किसी की मौत होना तय है। No arguments assert my right, और मुझे मेरे एक्शंस के लिए किसी को एक्सप्लेन नहीं करना होता है, मैं अपनी मर्ज़ी से जो चाहे वो करता हूँ, मुझे किसी को सफाई देने की कोई ज़रूरत नहीं है। The sun is behind me, ये सूरज मेरे पीछे है, यानी इस पर भी मेरा हक है, मेरा रूल है। Nothing has changed since I began, और जब से मैं इस दुनिया में आया हूँ तब से कुछ भी नहीं बदला है, इस संसार में सब कुछ वैसा ही है। My eye has permitted no change, मेरी आंखों ने, मेरी नज़र ने कुछ भी बदलने नहीं दिया है। ये पूरी दुनिया वैसी ही है जैसे मेरे क्रिएशन के समय थी, और ऐसा इसलिए है क्योंकि मैंने इस दुनिया को बदलने की इजाज़त नहीं दी है। I am going to keep things like this, और मैं इसे बदलने भी नहीं दूंगा, सब कुछ वैसा ही रहेगा जैसा वो है, कुछ भी मेरी मर्ज़ी के बिना नहीं बदलेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। फ्रेंड्स, यहाँ पर हॉक को एक बहुत ही पावरफुल क्रिएचर दिखाया गया है। उसके पास इतनी पावर है कि वो इस पूरे संसार पर, यहाँ तक कि गॉड की सभी क्रिएशंस पर रूल करता है। उसके मन में जब आता है वो शिकार करता है और किसी भी दूसरे जीव की हत्या करना उसका हक है।
उसकी इजाज़त के बिना इस दुनिया में कुछ भी नहीं बदलता है और इसलिए उसने इस दुनिया में कोई चेंज आने नहीं दिया है। तो ये सारी बातें हमें यही बताती है कि किस तरह ये हॉक एक बहुत ही प्राउड और when creature है। इस पोएम की मेन थीम है नेचर एंड वायलेंस, यानी किस तरह हॉक जो है वो नेचर का एक हिस्सा है, लेकिन उसके दिमाग में वायलेंस है, वो किस तरह से नेचर के अदर क्रिएचर्स को हानि पहुंचाना चाहता है, उन्हें मारना चाहता है, उनका शिकार करना चाहता है। ये पूरी पोयम उसी के बारे में है और साथ ही ये ये भी दिखाती है कि हॉक अपने पावर्स के कारण कितना प्राउड है और किस तरह वो खुद को सबसे सुपीरियर समझता है। तो ये थी फ्रेंड्स Ted Hughes की पोयम Hawk Roosting.